प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जो कह रहे हैं कि साहब के सी आर को बीजेपी की ताकत का एहसास हो गया था, मतलब दोस्ती करना चाहते थे। सर, क्या खिचड़ी पकाने की तैयारी थी आप लोगों की बीजेपी के साथ मिलकर?
<laughs> रोमाना जी, एक तरफ तो राहुल गांधी जी हमें टीम भी भारतीय जनता पार्टी के कहते हैं आ, और एक तरफ मोदी जी बोलते हैं उनके साथ। देखिए, ये आदत हो गया है ये दो national party, Bharatiya Janata party और कांग्रेस का, कि जो राज्य में नेता है, चाहे वो ममता जी रहने दीजिए या अखिलेश यादव जी रहने दीजिए या अरविंद केजरीवाल जी रहने दीजिए, इनको ये भारतीय जनता पार्टी और कांग्रेस के बीच में उनके साथ क्यों अलायंस, गठबंधन, ये खुद सोचते हैं कि इनकी जरूरत है, पर इनके जरूरत के बिना तो हम जीत रहे थे। अरे भाजपा तो सिर्फ एक सीट जीती थी दो हज़ार अठारह के चुनाव में, हमने उनको सौ सीटों में डिपॉजिट आने नहीं दिया, तो क्यों उनके साथ जोड़ेंगे? चाहे वो कांग्रेस रहने दीजिए या भाजपा रहने दीजिए, ये तो मुद्दा ही नहीं है। हम अकेले थे, हम अकेले जीते और इस बार भी हम अकेले जीतने वाले, सरकार में आने वाले हैं। हम Telangana के ए टीम है, बीजेपी के नहीं है, कांग्रेस के नहीं है। तो बेफिजूल की।
तो के के शर्मा जी, ये दोस्ती करना चाह रहे थे के सी आर और बीआरएस को ताकत का एहसास हो गया था बीजेपी की, ये तमाम बातें क्यों? वोटर को भ्रमित करने के लिए? शर्मा जी
नहीं, क्यों? जो सच्चाई है वो सच्चाई है रोमाना जी, उसमें भ्रमित क्या करना है? टी आर एस प्रमुख जो है जो है एक बार भी इसका खंडन किए हैं क्या?
नहीं, कृषांक माने जी कह रहे हैं कि नहीं, हमारा तो कोई ऐसी मंशा नहीं थी। अच्छा
नहीं, कृषांक कृषांक मान कृषांक माने क्या बताएं, आरोप तो उनके प्रमुख पर है ना, बात तो उनको लेके हो रही है। तो इतनी जगह सभा कर रहे हो, मुंह में पट्टी लगा के बैठे हैं क्या? क्यों नहीं बोलते हैं उस सभा के अंदर कि हम मैं कभी नहीं गया था? सच्चाई को यानी इनकार कैसे कर सकते हैं? ये तो प्रवक्ता है तो बोलेंगे ही, लेकिन इनके प्रमुख, इनके कविता है, इनके नेता कोई बोले ना निकल के बाहर में।
अच्छा, मैं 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 और बताऊं के टी आर जी ने क्या कहा?
एक एक मिनट भैया, एक मिनट भैया, सुन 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 लीजिए,
नहीं, आप आप सुनना चाहते थे ना वो
नहीं नहीं
मैंने आपके समय नहीं
उन्होंने
कृषांक जी, मैं दोबारा आपके
बोला,
क्या बताया एक लाइन।
पास आऊंगी, शर्मा जी को सुन लीजिए फिर एक साथ जवाब दे दीजिएगा।
नहीं मैंने आपके समय नहीं बोला।
हाँ शर्मा जी आइए।
दू, दू, दूसरी बात, अभी ये हमें बता रहे हैं कि Telangana में स्थिति क्या है। मैं एक छोटी सी घट केवल एक उदाहरण देता हूं। ग्रेटर हैदराबाद का चुनाव हुआ रोमाना जी, ग्रेटर हैदराबाद में डेढ़ सौ लगभग सीटें थी। डेढ़ सौ सीटों के अंदर में जो चुनाव हुए, यही टी आर एस पहले निन्यानवे सीट जीती हुई थी, वो घट के कहां तक आए? छप्पन सीट। और हम चार सीट से बढ़ के कहां गए? अड़तालीस सीट। इनको ही हरा के सारी सीटें हमने लिया है वहां पर। घबराहट इनको इस बात की है।
आज हमारा एक परसेंट, ठीक कह रहे हैं, एक विधायक था हमारा, एक परसेंट वोट, लेकिन यही जो है लोकसभा में हम चार सीट जीते और हमारा वोट प्रतिशत दो हज़ार बीस यदि ग्रेटर हैदराबाद का देखें सात परसेंट से बढ़ के उन्नीस परसेंट हुआ, और ग्रेटर हैदराबाद का यदि देखेंगे तो लगभग पैंतीस परसेंट वोट है भारतीय जनता पार्टी का।
हम्म
तो मैं इसलिए आपको कह रहा हूं कि इनको जो है आज स्थिति जो गंभीर लग रही है वो इस कारण से, और इसी कारण से इनके नेता मिलने आए थे।
ठीक है, ठीक है,
जो बातें कह रहे हैं हमारा जी झूठ नहीं बोल पा रहे, आके जनता के बीच बोल दे यदि नहीं है तो।
ठीक है, ठीक है, आप, आप ठीक ठीक है सर, ठीक है। जल्दी से कृष्णा कुमारी जी जवाब दे दीजिए, क्योंकि के के शर्मा लगातार ये कह रहे हैं कि आपकी पार्टी के नेता के सी आर आए थे, मुलाकात की थी, और अगर ये बात झूठ है तो फिर आए सामने खुलकर जनता के सामने आकर बोल दें, क्यों नहीं बोल रहे हैं?
रोमाना जी, रोमाना जी अगर इनको प्रवक्ता की बात सही नहीं लगती है तो हमारे वर्किंग प्रेसिडेंट ने, के टी आर जी ने साफ सीधा कहा जब मीडिया ने पूछा कि मोदी जी ऐसे कह रहे हैं कि आप उनको ज्वाइन होना चाहते थे, के टी आर जी ने साफ कहा कि हमने कोई पागल कुत्ता काटा है क्या, हम क्यों जाएंगे भाजपा के साथ। ये था उनका स्टेटमेंट। आपको सुनना चाहिए था ना कि के टी आर के सी आर जी नहीं क्यों नहीं कह रहे। उन्होंने साफ बताया कि हमें कोई पागल कुत्ते ने नहीं काटा कि हम बीजेपी में शामिल होंगे। बस एक लाइन में आपको साफ
लीजिए, कहां से बात शुरू हुई थी और कहां पर पहुंच गई। अब चलिए, अब इस बात को यहीं छोड़ देते हैं मेरे ख्याल से, और थोड़ा भाषा का ख्याल रखते हुए आगे अपनी बात रखिएगा आप।
ये उनको सुनना था तो वो मैंने बता दिया उनका statement.
अब पागल पा, हाँ ठीक है, ठीक है, ठीक है, okay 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 okay, मैं समझ गई। आप इस बात को दोहराना नहीं चाह रहे थे नेशनल टेलीविजन पर, लेकिन क्योंकि आपके लिए कोई गुंजाइश नहीं छोड़ी के के शर्मा ने, इस वजह से आपको ये जवाब यहां मीडिया के सामने रखना पड़ा। ठीक है।
जैसे ही घड़ी का कांटा दोपहर ढाई पे आए, बबीता जी का दिल सास बहू साजिश के लिए मचल जाए। और ये है इनकी बहू, पूरे दिन ऑफिस की टेंशन हो जाए गॉन जब ये करें अपना फेवरेट शो फ्री टाइम पे ऑन। इनकी तरह आप भी देखें अपना फेवरेट शो अपने टाइम पर और डाउनलोड कीजिए एबीपी लाइव ऐप अपने स्मार्ट टीवी पर।
ABP news आपको रखे आगे।